केरल एंजिनेरिंग छात्र अब 22 से डाल सोर्स बाइक चैलेंज की कोशिश कर रहा है यह दुर घटना बेंगलुरू पुने राश्ट्रिय राजमार्क पर चार बजे चित्रदुर के पास हुई थी केरल के एक 22 वर्षिय एंजिनेरिंग छात्र ने चरम मोटर साइकल की सवारी चुनोती का प्रयास किया उद्वार को उनकी बाइक पडोसी करनाटिक में लौरी में दुर घटना ग्रस्थ हो गई केरल के पालक कर जिले के पिंपडी में नेहरू एंजिनेरिंग कॉलेज के अंतिम वर्ष के चात्र मिदुन खोश जो एक कढ़ा परिशानी चुनोती के रूप में जाना जाता है का प्रयास कर रहे थे जहां लक्षि 24 घंटों के भीतर कम से कम 1600 किलो मीटर के लिए दो पहिया वाहन की सवारी करना है घंटे इंजिनेरिंग छात्र को तुरंट मार दिया गया था जब उसके 250 सी सी होंडा सी बियार 250 और एपसुल एडिशन मोटर साइकल एक लॉरी में फंड्स गई थी जो उसके आगे थी और अचानक तूट गई थी करनाटक में पुलिस ने कहा लॉरी ड्राइवर के खिलाफ दांत और लापर वह ड्राइविंग का मामला दर्ज किया गया है यह दुर घटना बेंगलुरू पुने राश्ट्रिय राजमार्क पर चार बजे चित्रदुर के पास हुई थी मिधहुन के परिवार द्वारा प्रदान की गई जानकारी उत्रित करते हुए केरल पुलिस ने कहा कि उन्हें स्पीड बाइक की सवारी के लिए संकी थी और वह सेडल सोर चुनौती में भाग ले रहे थे जिसके लिए सवारों को 24 घंटों में लगभग 1600 किलो मीटर का वक करना पड़ता था समाचार एजिंसी प्रेस ट्रस्ट आफ इंडिया ने पुलिस को उत्रित किया कहके रूप में सडल दुख की चुनौती आयरन बाट असोसियेशन नामके कमेर की आधारत संगठन द्वारा आयोजित की जाती है मंगलवार को मंगलवार को चुनौती के लिए छोड़ दिया गया था अपनी मा को बताया कि वह तमिलनादू के पडोसी को एमब तुर जा रहा था पुलिस ने अपनी योजना बर्धियात्रा पालकर बेंगलुरू पुने के मार्गमान चित्र का एक स्केच पाया पास के उटापालिम में अपने घर से और इसमें शामिल जोखिमों पर कुछ चोटिंग आप आदकाल के लिए आवशक उपकरन और चोकलेट जैसे खाने के लिए आवशक उपकरन पुलिस ने कहा मिध हुन नियमित रूप से अपने फेस्बुक और इंस्टाग्राम खातों पर अपनी मोटर साइकल की सवारी की तस्वीरें पोस्ट करते थे